नमस्कार दोस्तों, आज हम इस वीडियो में Lenovo Yoga Tab 11 vs Samsung Galaxy Tab S7 Plus का फुल डेप्थ कंपैरिजन करने वाले हैं। सबसे पहले बात करते हैं दोनों टैब के डायमेंशन की। दोनों टैब की लेंथ की बात करें तो Yoga Tab 11 में 10.11 इंच जबकि Tab S7 Plus में 11.22 इंच की लेंथ मिलती है। विड्थ की बात करें तो Yoga Tab 11 में 6.65 इंच जबकि Tab S7 Plus में 7.28 इंच की विड्थ मिलती है। बात करें थिकनेस की तो Yoga Tab 11 में 0.31 इंच जबकि Tab S7 Plus में 0.22 इंच की थिकनेस मिलती है। अब बात करते हैं वेट की तो Yoga Tab 11 में 655 ग्राम्स जबकि Tab S7 Plus में 575 ग्राम्स का वेट देखने को मिलता है। तो चलिए अब हम डिस्प्ले को कंपेयर करते हैं। डिस्प्ले टाइप की बात करें तो Yoga Tab 11 में IPS LCD जबकि Tab S7 Plus में Super AMOLED की डिस्प्ले मिलती है। डिस्प्ले साइज की बात करें तो Yoga Tab 11 में 11.0 इंचेस जबकि Tab S7 Plus में 12.4 इंचेस मिलती है। डिस्प्ले रेजोल्यूशन Yoga Tab 11 में 1200 by 2000 और Tab S7 Plus में 1752 by 2800 मिलता है। Screen to body ratio Yoga Tab 11 में 79.36% जबकि Tab S7 Plus में 84.85% मिलता है। बात करें PPI density की तो Yoga Tab 11 में 212 पिक्सेल प्रति इंच जबकि Tab S7 Plus में 266 पिक्सेल प्रति इंच मिलती है। अब बात करते हैं डिस्प्ले के अन्य फीचर्स की जो कि टैब का महत्वपूर्ण हिस्सा है। अब बात करते हैं कैमरा की। दोस्तों, सबसे पहले बात करें मेन कैमरा की तो Yoga Tab 11 में एक कैमरा देखने को मिलता है जिसमें कि प्राइमरी कैमरा देखने को मिलता है और Tab S7 Plus की बात करें तो इसमें दो कैमरा देखने को मिलता है जिसमें कि प्राइमरी कैमरा और आखिर में अल्ट्रा वाइड एंगल कैमरा देखने को मिलता है। बात करें वीडियो कैमरा की तो Yoga Tab 11 में तीन डिफरेंट टाइप के फीचर्स मिल जाते हैं और Tab S7 Plus की बात करें तो उसमें 6 डिफरेंट टाइप के फीचर्स मिल जाते हैं। अब बात करें फ्रंट कैमरा यानी कि सेल्फी कैमरा की तो दोनों टैब में सिंगल कैमरा देखने को मिलता है जिसमें कि तीन डिफरेंट फीचर्स मिलते हैं। आइए अब बात करते हैं हार्डवेयर के बारे में जिसमें हम CPU, GPU, RAM की इंफॉर्मेशन देखते हैं। हार्डवेयर में सबसे पहले CPU जो कि स्पीड के हिसाब से देखा जाए तो टैब में सबसे इम्पोर्टेंट पार्ट है, उसकी डिटेल्स देखते हैं। GPU की बात करें तो Yoga Tab 11 में Mali G76 MC4 जबकि Tab S7 Plus में Adreno 650 मिलता है। चिपसेट की बात करें तो Yoga Tab 11 में MediaTek Helio G90T और Tab S7 Plus में Qualcomm Snapdragon 865 Plus मिलता है।
बात करें रैम की तो Yoga Tab 11 में 4 GB जबकि Tab S7 Plus में 6 GB RAM मिलती है। बात करें इंटरनल मेमोरी जिसको हम स्टोरेज भी कहते हैं, वो दोनों टैब में सेम ही 128 GB storage मिलती है। एक्सपैंडेबल मेमोरी की बात करें तो Yoga Tab 11 में अप टू 256 GB जबकि Tab S7 Plus में अप टू 1 TB है। ऑपरेटिंग सिस्टम की बात करें तो Yoga Tab 11 में Android V11 जबकि Tab S7 Plus में Android V10 Q देखने को मिलती है। बैटरी Yoga Tab 11 में 7500 mAh जबकि Tab S7 Plus में 10,090 mAh देखने को मिलती है। आइए अब मेन फीचर को देखते हैं। कलर्स की बात करें तो Yoga Tab 11 में एक कलर्स जबकि Tab S7 Plus में 3 कलर्स ऑप्शन मिलते हैं। सब इन्फॉर्मेशन देखने के बाद बात करें प्राइस की तो Yoga Tab 11 4 GB RAM 128 GB storage के साथ 29,999 रुपीस में मिल जाता है। और बात करें Tab S7 Plus की तो वो 6 GB RAM 128 GB storage के साथ 71,515 रुपीस में मिलता है। दोस्तों, अब बात करते हैं प्रॉन्स एंड कॉन्स यानी कि फ़ायदे और नुकसान की तो Lenovo Yoga Tab 11 में 6 फ़ायदे और 2 नुकसान देखने को मिलता है, जबकि बात करें Samsung Galaxy Tab S7 Plus की तो उसमें 2 फ़ायदे और 3 नुकसान देखने को मिलता है। फाइनली बात करें है रिजल्ट की तो डिस्प्ले में दोनों टैब सेम ही है। मेन कैमरा में Tab S7 Plus आगे है। फ्रंट सेल्फी कैमरा में दोनों टैब सेम ही है। परफॉर्मेंस में दोनों टैब सेम ही है। दोस्तों, अब हम सेम प्राइस में आने वाले दूसरे टैब को भी देख लेते हैं। पहले कॉम्पिटिटर टैब की बात करें तो उसमें Samsung Galaxy Tab S7 FE WiFi है, दूसरा Nokia T20 है, तीसरा Apple iPad 10.2 2021 WiFi है और लास्ट कॉम्पिटिटर टैब की बात करें तो उसमें Acer 110 T4 है। और ये सारे टैब की डिटेल्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है या आपके किसी भी काम में आया है तो प्लीज़ लाइक करना मत भूलना।